हेलो एवरिवन आज मैं आपको बहुती एक्स्ट्रीमली नियूट्रीश फूड बताने वाली हूं जिसकी सीट्स पॉट्स लीव्स फ्लावर रूट्स एवरिधिंग बेनिफिट्स अस और वो है मुरिंगा यह मुरिंगा की पतियां है जो हम आज इसका पराठा बनाने वाले इसमें थोड़ा सा पानी आट करेंगे और 6-7-8 पॉट्स ऑफ हम इसमें गार्लिक टालेंगे इसकी विसल करेंगे थाई मीडियम फ्लेम पे ताकि यह सॉफ्ट हो जाए इस प्लांट यह वेजिटेबल को शोबन जना भी कहा जाता है सैजन भी कहा जाता है इसकी सीट्स क्योंकि यह अंड्रेट से जादा डिजीज को किल करता है हमारी बॉड़ी से और यह ब्लट शुगर, आंटी एजिंग, आर्थराइटिस, लीवर सब के लिए बहुती बेनिफिट है यहां मैंने इसको रखा है थोड़ी देर के लिए ताकि यह थोड़ा ठंडा हो जाए उस आज़ा इसमें रेट चीली फॉटर थोड़ा सागा है इसमें तोड़ा साह शॉड़ा बे डालेंगे, न्यूदा अधोर साजा पूदर और इसमें थोड़ी सी रेट चिली पेस्ज भी ढालेंगे और अनियन बीट शुच्छ ए तो डाल सकते हैं अगर आप इसको इसको इस क्योंकि नॉर्मली मेडिसिन के तौर पे खाएंगे तो वो खाई नहीं जाती है आप जैसे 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 विंटर करीब आते जा रहे हैं उसके लिए यह बेस्ट है क्योंकि सारे ग्रीन लिफी वेजिटेबल्स अक्टिवेट होने वाले हैं सबकी लाइफ में तो आप इसको अ आपको बहुत ही अच्छा रखने वाला है पूरी विंटर्स तो चलिए इसका डो बना लेते हैं खुब अच्छे से और इसको बहुत ही अच्छे से सौफली इसका डो बनाएंगे ताकि हमारा पराठा अच्छा सबन सके और ध्यान रहे कि इसको फोरन ही फोरन बनाना इसको मैं आपको दो तरीके से खाना बताऊंगे एक नॉर्मली जैसे पराठा से खाते हैं उस तरीके से और एक दूसरे स्टाइल से बताऊंगी जो लोग क्यालरी कॉंशिस हैं उनके लिए भी है कि वो अगर इसको खाना चाते हैं अपनी हल्दी लाइफ के लिए तो आप कैसे खा सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा आटो आल्मोस्त तयार हो गया है और अब हम इसका पेड़े बनाके इसकी पराठा बनाएगे अब हम इसकी मीडियम साइज में रोटिया बनाएंगे और इतनी बड़ी नहीं करेंगे कि यह तूट जाए क्योंकि यह बह अब आएन, मैंने ठोड़ा स देसी घी आप्लाइए थोड़ा थोड़ा विल्कुलितिल में काव घी यूज करती हो आप लोग को विल्कुलितिल बॉद्थ हम इसके अलग अलग benefits है क्तलि हैं विह बिखчи के थिरिया, समुनियर हम इसको उत्छे से प्रेस करकर श्राइंग अब प्रेस करके आप सिस्किट सकते हैं आक अजरैं तो आप खैकें डोलिया जक्ताके हैं चली की अच्छार लिया है में वह बहुति पहँते हैं और आप इसको खाएंगे तो आपको बहुती मज़े आ जाएंगे बहुती टेस्टी पराठा होता है चलिए आप सेकंड मेथद बरताती हूं मैं इसमें यह करना है कि आपको सिफ सेखना है इसको विदाउट एनी गी विदाउट एनी ओयल और जिसे रोटियां सिखती वसी सेखेंगे आप इसको धाबे स्टाइल में पराठा सेख के इसमें बटर लगा के या वाइट बटर लग